हेलो एबरीवन गुड मॉर्णिंग वेल्कम बेक टू माइचनल देखिए आज हम यह जो मस्कूज को डिजाइन करने बाले हैं तो यह देखिए हमने लिया है यह जो है यह जो एक पीनी को डाल दिया है इसे करके और वेस्ट पल्किन है उसको एसे करके डाल के इसके अंदर मिट्टी बढ़ दिया है अभी हम क्या करेंगे यह मस्रूज को इस पर लगाएंगे इसका एक निया मतलब रिसाइकल होके एक निया दिसाइन हो जाएगा यह देखिए हम ऐसे लगाएंगे एक आईयर को मतलब वेस्ट जो में थ्रया है उसके साथ भी ऐंपार्मिंग सुरू कर सकते हो जो भी ऐसको सब्सक्राइक्या मैं पर में परआ फूल्डी वेस्ट मैटरल को मैंने री साइकिल किया है अब देख सकते हो मतलब जो भी वेस्ट फल्थिन है वो सब में मैंने लगाए हूँ यह देखिए मेरे गाड़न में जितना भी मतलब जो भी पड़ा लगाया हुआ है वो सब वेस्ट फल्थिन में मैंने लगाया हुआ है यह दिखिए कि मैंने अगले हप्ते ही लगाया हुआ था वेश टायर में आप ही दिखिए मसरूज इसमें कितने सारे पुरा खिल गया यह दिखिए कितना सुन्दर हुआ है मसरूज पुरा अब यह दिखिए अब हमने इस पर मसरूज को लगा दिया है अब यह मतलब तीन चार दिनों में यह पूरा आप देखिएगा यह पूरा मतलब अब बदा जो है पूदा तो लग भी जाएगा और इसमें पूला ना भी सुरू हो जाएगा कितना सुन्दर देखिए मतलब अब जाएगा कितना सुन्दर देखिए मतलब यह फूरा रखिए हमें सीएग में सबदोग मतलब वेस्ट में त्वश बदेखिए हम रखिएगा को मतलब वेस्ट में तेल से अम लूप रणखिए मतलब अगज करते हैं यह मैं आपको दिखा रही हूं यह दिखिए मेरा जब रागन है वह पूरा वेश्ट में के हम में पदा हूए यह दिखिए पूरा रेडी हो गया है अब इस पर हम पानी देंगे और यह मस्तूश को लगाओ गे ना एक दिन में यह लग जाता है इसकी जो डाली है इसका जो पोधा है मतलब डाली आप लगाओ गे तो यह मतलब एक ही दिन में लग जाता है पूरा तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजीगा मेरे वीडियो को लाइक कर दिजीगा और नौटिपिकेशन बेल को जरूर क्लिक कर दिजीगा ताकि मेरा जो अगला वीडियो है वो आप तक पहुंच सके एसे इसे ही आपको गार्णिंग की मतलब वीडियो देखना है जैसे गार्णिंग टीफ लग चाहिए अप लोग को तो मेरे चैनल को लगने रहेगा तो देखिए मैंने जो मसरूज को टायर में जो मतलब टायर जो है उसको जो रिसाइकल किया था तो यह देखिए अभी मनलब दस दिन हो गया है और देखिए अभी इस पर फोल में आने लगे हैं और उसमें कितने अच्छा से मसरूज भी हुआ है तो आप ऐसे ही मिदलब टाइर को आप रीसाइकल कर सकते हो ढ़लके कोई भी पुराने चीज़ को आप रीसाइकल करके अपने गार्डेन को मिदलब सुंदर बना सकते हो तो देखिए मैंने ये टाइर में जो भी लगाया था मस्रूज अभी ये कैसे बूरा खिल गया है बराबरा हो गया है थैंक यू